नमस्कार, आज हम बात करेंगे आदी शंकराचारे और ललेश्वनी की योग भूमी की, बौध विहारों और संतों की धर्ती की, कलहान की राजत रंगनी में जिसका जिक्र है हिंदू और बौध राजाओं की, साथी चर्चा होगी कश्मीर में आ रही संब्रिद्धी की नई बयार की और साथी जिक्र करेंगे कश्मीर में हो रहे स्वीट रेवलिशन का इन सब पर बात करने के लिए हमारे साथ एक खास महमान मौझूद है जो मैं कश्मीर की प्रिंसिपल, रेजिडेंट, कमिशनर, डौक्टर रश्मी सिंग, बहुत अस्वागत है डौक्टर रश् प्रिंस्थली और जहां आपकी स्कूलिंग हुई जहां आपकी एडूकेशन हुई अब कैसा था वो अनुभव हमारे साथ आप शोयर करना चाहेंगे अनुभव बिहार की प्रिश्मी में जब जाती हूं तो मुझे यह ख्याल आता है कि बच्चियों को उस समय बहुत जाद हाईर एडूकेशन के लिए तो बहुत प्रेरित नहीं किया जाता था तो मेरा यह सब भागे रहा कि मैं ऐसे परिवार में पली बढ़ी जहां पर मुझे कभी कोई बंदिश नहीं मिली जिससे कि अपने हम जो एक लड़की लड़के में भीद भाव जो देखते हैं जो मुझे हमेशा यह लगता था कि ऐसा क्यों है जो कि लड़कियां अपने सभी ख्वाइश को पुली नहीं कर सकती हैं तो मुझे यह परवरिश मिली कि मैं उन सपनों को देख पाई और उसके लिए मेहनत कर पाई और उसको पूरा भी कर पाई और इससे एक फाइदा जरूर ह हुआा बिहार की उस पृश्मोमी से कि भूट सारी बच्चियां जो मेरे बाध पढ़ाई में उस समय छोटी थी बच्चियां थी वो कहती थी कि जब दीदी रश्मी दीदी यह च्ग कर सकतीं है या जब वो धिली जाकर के को लेजी शीराम कोलेज में पढ़ सकती है तो ऐस क्यों है कि मेरे भाई को तो आप दिली भेज रहे हो पढ़ने के लिए या चंडिगर भेज रहे हो पढ़ने के लिए उसे बिहार में कॉलेज की हालत बहुत अच्छी नहीं थी और मैं बात कर रही हूं मैंने 82 में अपना 10th किया और 84 में मैंने 12th किया और 84 तो 87 के बीच में मै इडी श्री राम कॉलेज में पढ़ी 87 तो 89 मैंने हिंदू कॉलेज में पढ़ाई थी तो बहुत बच्चेया थी जो की मेहनत तो कर रही थी लेकिन उस समय एक भेद भाव दिखा जाता था कि बच्चे तो चले गए उनके भाई तो चले गए आगे उच्छा में लेकिन उन् हाल लेकेन अब तो बहुत बदलाव आया है जहां हम देखते हैं कि अपना बच्चियां किसी भी छेतर में पीछे नहीं है और तो मेरे लिए ट्रांसिशन इसको बदलाव को देखना जहां पर आज की बच्चियां जो हैं वो हर फील्ड में जो बेटियां हैं जहां पहले उ आप बिहार से आ रही थी, आप भुस्वा में प्रिष्ट मुवी बता रही है कि इतना मतलब खुला महौल नहीं था, लड़किया इतनी आगे नहीं बढ़ती थी, आपके पिता, शंकर दयाल सिंग, जिन्होंने राजनीती की धूप और तहिते की चाव देखी, तो वो दो बा से जादा मुझे लगता है कहीं न कहीं विक्तित्व का असर जरूर है, उनकी सोच की असर जरूर हमारे जीवन पे रही और वह सोच यह था कि हमेशा वो समाज के लिए सोचते थे, लोकसव्या के लिए हमेशा सोचते थे, जो लिखते थे, उस साहिते में भी, वो बड़ा उ जिसको हम कहते हैं, और जो मानवी एमूल होते हैं, वह हमने बहुत ज़्यादा उनके अंदर देखा, और कहीं न कहीं वह हमें हमेशा प्रेजित करता रहा, कि मन्ना कुछ भी है लेकिन एक हुमानिटी के साथ में काम करना है, घर का भी महौल उनकी वज़े से इसा रहता था कि आपके घर में राजनेताओं का भी आना होता होगा, साहिते सुझड़े लोगों का भी आना होता होगा, पत्रकारों का भी आना होता होगा, तो किस तरह का आपके घर का माहल रहता है? तो बहुत इंक्रेस्टिंग आपने पूछा और घर का दर्वा जहां मेंशा खुला रहता था और यह भी दिखता था कि रात बेरा जो है जिस तरह के लोग अपना अपन के साथ आते थे अपना अपन के साथ में जुड़ते थे और सुख दुख दोन में उन्हें लगता था कि महां जाएंगे तो एक community feeling वो आज की तारीक में थूड़ा मुझे उसमें लगता है कि कमी मुझे दिखती है क्योंकि वह जो अपना अपन है आज तो हम बहुत appointment के साथ में अपने परिवार जनों से भी लोग मिलने जाते हैं तो शायद बहुत पहले इसंके calendar को appointment लेना कि मुझे गर्व इस बात का हुआ कि जिस तरह के मनीशी मुझे विद्वान जन देखने को मिले और उनसे बहुत कुछ सुनना सीखना अपने आप में बड़ा सुन्दर अनुभाव रहता था और उसमें कहीं न कहीं उस परिवेश से जो है मुझे एक जो वाद आवर मिला त तो हमें अपने इंट्रेस्ट की साथ साथ जो है अपने दायरे को विस्तृत रखना चाहिए अब पिता आपके राजनीती से जुड़े थे पॉलिटीशन थे साहित्य से भी जुड़े थे लेकि राजनीती को अगर मैं समझना चाहूं उस जरिये से कि जिंदीगी को समझने में या प्रोफेशनल लाइफ के चालेंजस को समझने में क्या उससे कुछ मदद कभी मिली एक समझ के लेवल पर बात करें मुझे रगता है जरूर मिली अड़ाप्टिबिलिटी के टर्मस में क्योंकि जो महाल हमने देखा तो उसमें पिता जी जैसे कहते थे कहीं सबह कहीं चालें तो एक किताब का शीर शिपियां का रहे है और आज की तारिक में जब मैं कभी जमू में हूँ कभी श्रीनगर में हूँ कभी दिली में हूँ और अंडमाने को बार में भी आपने अंडमन में भी गई या मैंने बुंदेल खन में भी काम किया तो और बिहार भी जाती हूँ तो वो एक फ्लेक्सिबिलिटी एक अड़ाप्टिबिलिटी हमें जरूर मिल जाती है और बड़े सहज रूप में और दिली तो है तो दिली ए महसुस हुआ जमु कश्मीर में हूँ वहां भी मुझे एक अपनापन उस जगह के लिए एक बहुत ज़्यादा लगता है कि इतने कम दिनों में उसको जानने का पहचानने का लोगों से जुड़ने का एहसास जो होता है तो मुझे लगता है कि शायद वह जो यात्रा रही बच एडाप्टिबिलिटी तो वो बड़े अन्यास वो आता गया और इसके लिए मुझे फिर अपने पिताजी का कहीं न कहीं उनका योगदान अपने ग्रोइंग अप यर्ज में अन्यासी बिना कहे हुए भी शायद उन्होंने इस बात को हमें एक इन आड़टेंटली इन स्प आजनीती में तो कठिनाया भी आती है बहुत चैलेंज इस बी उन्होंने भी बड़े हस्ते हस्ते उन चैलेंजस को भी लिया कोई ऐसा वाक्या होगा उनका राजनीती से जुड़ा जिसे आप याद करके शेर करना चाहें हमारे दाशकों से या साहित इस जुड़ा बहुत ह यह राजनीती से जुड़ा मुझे एक बार ध्यान आता है और पेपर का एक शीर्षट भी कि वो चले थे गुजरात के गवनर बनने लेकिन राजे सबा में पहुँचे अब हुआ कि अपना वहां पे एक समय था जबकि अनौन्स हो गया ग्रे मंत्री उस समय थे जो ततकालि उनकी नहीं आप तो शंकर द्याल भाई आप तयारी करिये आपको गुजरात का गवनर बनना है और वहां से फैवल भी भी भिहार से दे दिया गया और वह दिली आगे और गुजरात भवन से पूरा जो है उनका एक रिसेप्शन और यह सब और और ऑगनाईज हो रहा था क् ग्रह मंत्री ने कह दिया था उसके बाद अब राजनीती में यह होता है कि जब तक की चीछ बिलकुल जो है कागज पर लिखी वह नहीं आजाए तो उस समय कुछ फेर बदल ऐसा हुआ कि वह गुजरात नहीं जाकर कि वह फिर से संसद में आए और राजसभा के मेंबर की र बहुत इंट्रेस्टिंग रही और फिर मुझे यह भी स्टेट्मेंट उनका याद है कि मैं अगर वहां जाता तो गवनर की रुप में मैं कैद हो जाता और अभी तो मेरा समय है लोगों से मिल जुल करके नहीं है तो राजजीती में कुछ भी निश्चित नहीं होता बतलब अब चत्रा को डर्मा जब वो लोग सभा में सांसत थे तो स्थान था वो समय चत्रा को डर्मा का तो नेक्सलाइट एरिया था और वहां पे अपना लोग निकलने से रात को बहुत डरते भी थे अच्छ पिता जी अपना रात बेरात गहुमते थे और मुझे याद है कि एक के लिए बिलकुल सेफ नहीं है और गाड़ी पीछे ये करिए और वो सिर्फ रुके ही नहीं है वो गाड़ी सिर्फ बाहर उत्रे और जो उस समय के जो कहने को असामाजिक तक तो थे मुझे ध्यान है कि वो रुक करके जब उन्होंने पिता जी का नाम सुना और तुरंट ज कि वही एक नेक दिल पहचान जो थी तो वो मुझे बहुत अप्हील करता था जो ही गुणापनी लिए उनसे कोशिश तो करती हूं प्रयास तो करती हूं लेकिन इससे कन्विक्शन जरूर हुआ कि पद और पहचान से कहीं ज़्यादा मानवीय मोल्य जो है ये बहुत इंप क्या है अनुप हम आपके जब आपने जम्मू कश्मीर में समय विताया जब आपके पोस्टिंग वहां थी तो क्या ये उनसे सीखे हुए कुछ गुर आपके काम है अडाप्टिबिल्टी जैसे मैंने कहा लोगों के प्रती एक सम्मान लोगों के प्रती आदर लोगों का वि क्यों कि लोगों का ट्रस्ट, कॉंफिडेंस मुझे मिलता रहा और मुझे अपने टीम को बनाने में कोई दिकत नहीं आई तो अब आपकी आपकी जो हस्बन है वो भी एक बिरोक्रेट हैं बहुत सीर बिरोक्रेट हैं यूपी काइटर के वह बहुत सीर पोजिशन पर हैं य कि क्या कभी ऐसा लगा कि दोनों civil servant है तो कभी ego clashes हूँ या कभी या उनसे support मेला मैं तो कहूंगी कि support और supportive role तब होता है जब हम एक दूसरे के काम को समझते हैं और ego clash का तो सवाल नहीं था क्योंकि कहीं न कहीं हम लोग दोनों सबसे पहले अपना public service को एक बहुत ज़्यादा एहमियत रखते हैं दोनों तो दोनों को एक दूसरे के compulsions को भी समझने का मौका मिलता हूँ कई बार ऐसा हुआ है कि हम एक दूसरे के बड़े विशेश दिन हम साथ में नहीं रहे हैं वो हमारी anniversary रहे हमारा birthday रहे हम साथ में नहीं रह पाएं लेकिन तबी भी हमने कभी बुरा नहीं माना और इसलिए नहीं बुरा माना क्योंकि वो मेरे compulsions को समझते रहे मैं उनके compulsions को समझी उस जिम्मेदारी को समझी और उस जिम्मेदारी में कुर्बानी करनी पड़ती है public service career में हमें sacrifice करना पड़ता है यदि हम चाहते हैं कि हम अपना 100% इसमें दे तो हमें साथ में ऐसा नहीं है कि हर समय अपने हिसाब से ही हम दे पाएंगे तो कई बार इस तरह के commitment होते हैं कि हमें फिर एक दूसरे के उन चुनौतियों को ओड़ना पड़ता है तो कोशिश हम लोने यही की कि एक दूसरे के जो हमारे challenges आए उसको हम समझ सकें और साथ नहीं भी रहे physically लखनों में वो रहे मैं कभी दिली, कभी अंडमन, कभी जमू कश्मीर तभी यह दूरियां, यह फासली जो हैं वो खतम हो जाते हैं यदि दिल से हम एक दूसरे के प्रतिबदताओं को समझते हैं तो मैं उस मामले में मुझे खुशी है सबात को कि करियर के compulsions और करियर के सिप कमपल्शन नी कमिटमेंट आविध रदे से विव अंडिस्टूद यह उन्डिस्टूब्स आपका दिन दिन चर्या लाइश्टाइल चलेंजिंग हो ती आप एप एनरजी कहां से लेती हैं और कभी आपको थगे हुए नहीं देखा तो मुझे बड़ा इंट्रेस्टिंग लगता है कि अच्छा क्यों लोग एक्स्पिक्ट कर रहे हैं मुझे थगा हुआ देखना और क्यों ऐसा लगता है कि नहीं हमें थगना चाहिए क्या इसलिए कि मैं बहुत अपने आपको व्य अच्छा लगता है हर दिन लगता है कितना कुछ करना है हर दिन लगता है कितना कुछ हमें युगदान देना है और I think we owe it to a public service career again because we are here by choice not by any compulsion to agar compulsion नहीं है choice है तो वो choice है क्या वो choice है you know what best we can do and there's so much to contribute मुझे कभी-कभी यह लगता है कि मुझे संतोष होना चाहिए मैंने इतना कुछ किया लेकिन संतोष क्यों नहीं है इसलिए क्योंकि हम कैसे मान सकते हैं कि इतना कुछ किया क्योंकि public service career ऐसा होता है जिसमें कि आपको हमेशा बहुत सारी चुनाती रहेगी कि बहुत कुछ और करना है करना है ठीक है जैसे मैंने कहा last mile last mile connect last mile delivery एक भी बच्चा यदि स्कूल में नहीं है तो वो हमारी जम्मेदारी है अभी जैसे मैं बिलावर गई थी back to village प्रोग्रा जाती हूं तो वहां मुझे कुछ बच्चे मंदिर पर अपना मा की सीवियों पर मिले पता चला वो स्कूल नहीं जा रहे है फिर वहां के स्कूल में विजिट करने गई एक बच्ची वहां पर boundary के बाहर मिली ठीक है वो जाक करके देख रही है कि अंदर सब बच्चे जो है वो प्रिविलेज़ क्लास हैं वो बाहर थी तो फिर खोर्जमीन शुरू हुई कि क्यों नहीं जा रही है उसका birth certificate नहीं था birth certificate थे सिल्दार से बात की बनवाया गया अब वो स्कूल जा रही है बहुत अच्छा भी कर रही है और टीचर उसका report card कभी-कभी भेज भी रहे है बड़ी खुशी हुई रिंकी की इस कहानी को देखते हुई तो ये challenge है तो आज की तारीक में बहुत सारी रिंकी अभी भी इधर और इधर और है जिनको हमें ढूंडना है और सिर्व रिंकी नहीं मैं कहूंगी जैसे हमारी बहुत अच्छी होजना है आयुशमान भारत health card ब तक उसने निगलेक्ट किया स्टोन था पत्थर था लेकिन वो बताती नहीं थी घर में तो फाइंली केस बहुत बिगड़ गया तो इस तरह की योजनाओं की बारे में आपको लगता है बतार ब्यूरोक्रेट की बहुत सारी योजनाओं ऐसी बनती हैं जिनका इंप्लिमेंटेशन या उनका इस्तमाल कैसे किया जाए जो लोगों को पता नहीं होता वो कहीं नगा एक कवरिकेशन गैप रहता है बतलब पढ़े लेखे लोगों को भी नहीं पता होता कि योजनाओं एक्जिस्ट करती है आज की तारीक में सरकार का एक बहुत बड़ा एक क को सुस किया जाता था कि जिसको पूरा फाइदा अठाना है वो पूरी छरसी उसका फाइदा नहीं उठा पा रहा है और क्योंकि आपको लगता है कि वह योजनाओं जैसे किसी और की लीवणी वुए जबकि वह तो आप के लिए आप हकतार है जब हकतार है तो आपको अगर यदИ कोई दिकत भी आ रही है तो आप आगे आएंगे, अपनी दिकत को बताएंगे, तब ही तो समदान होगा टू-बे कमुनिकेशन नहीं हुपाता या पिर वो एक्जिस्ट भी कर रही है वो यूजना तो आज की तारीक में जब हम लोग जमू कश्मीर में ये प्रयास करते हैं कि नहीं पब्लिक गर्बार के थूँ या बैक टू विलेज के थूँ या ब्लॉक दिबस वहां मनाया जाता है तो कोशिश होती है टू वे कॉम्निकेशन की कि फिर हमारे डेप्टी कमिशनर हैं हमारे अपना बाकी जो पंचायती राज इंस्टिचूशन से जुड़े हुए लोग है तो जो अपना ग्रास रूट लेवल पे जो लोग काम कर रहे हैं तो सब का एक समबाद हो सब उस्योजनाओं के बारे में बात करें एक दूसरे को बताएं अब जैसे प्रधान मंत्री आवास योजना है आपने उत्रप्रदेश की बात की मेरे पतिदेव की बात ये की मुझे पता है कि कितनी खोशी उन्हें होती है जब वो देखते हैं कि अपना इस तरही योजनाओं को घर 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 में मतलब गाहों तक जो है अपने पंचायती राज इंस्टिचूशन के माध्धिम से जो है जब ये लोग ले करके जाते हैं तो उन्हें खुद भी खुशी होती है कि अपना कोई वंचित नहीं रह जाए तो भारत सरकार की योजना है हमारे स्टेट अड्मिनिस्ट्रेशन वो उतर प्रदेश हो या जमू कश्मीर हो तो इन सबों में एक बहुत बड़ी हो तो इसके लिए जो है हमारे स्कीम जो है जो सबसे वंचित वर गए जो सबसे जरूरत मंद है तो उस तक तो उसका पहुंचना और भी जरूरत है लेकिन उसके लिए हम सब को सजग बहुत होना है महनत बहुत करना पड़ता है तो उसमें हम मतलब सिफ आकड़ों पे हम लो आपकी करियर से जुड़ा में एक सवाल पुछना चाहूंगे और जब मैं किसी विमिन लीडर से बात करती हूं तो मुझे लगता है कि एक उपिनिन लेना चाहिए उनका कि जब वो बात करती हैं अपने सेहकर्मियों के साथ काम करती हैं आप लीडर्शिप पॉजिशन पर हैं बतौर महिला होने की वज़े से कमाका गया हो या फिर आपके जो कलीक्स हैं या मानेजे आपसे सीनियर हैं या सबॉडिनेट हैं हो सकता है कि वो आपके बराबर की दरजे की पॉजिशन पर काम करने वाले पुरुश के साथ दूसरे तरीके का वैवार करते हो लेकिन जब मह महिला हो जाता है क्या कभी ऐसा लगा कि माइंड गेम्स होते हैं या गास लाइटिंग कभी होती है कि महिला को ऐसा माना जाए कि वो अपनी बुद्धी पर शख करें उस तरीके का मतलब जितना पहली परसेप्शन जब जब एक बुरुश और महिला को देख कि तो कि महिला कि अपार्फल पुजिशन पीपल प्रसूम धाइट गांड गांगा जबुश और मुझे वैसा नहीं महसूस हुआ लेकिन यह जरूर लगता था कि कभी-कभी हम जिस रूप में चीजों को सोचते हैं सोच का नजरिया कभी-कभी पुर्शों का अलग होता है यह जर तो कभी कभी मुझे लगा कि वो सेंसिटिविटी जो है वो जेंडर सेंसिटिविटी तो वो सब में मैं सभी पुर्षों की बारे में तो नहीं कहूंगी और हमारे बहुत अच्छे लीडर्स हैं हमारे बहुत अच्छे ऑफिसर्स हैं जिन्होंने जेंडर सेंसिटिविटी बह तरह से जो है कई रूप में उनके वो रोल मॉडल जिनको आप कह सकते हैं लेकिन नॉट एवरिवन तो जहां तक आपने कहा कि अपने पूरे सर्विस करियर की बात कहूं तो ऐसा जरू महसूस किया कि सब लोगों में यदि वह जेंडर सेंसिटिविटी रहे या रहती तो शायद हम जो इस जेंडर इनिक्वालिटी की बात कहते हैं मतलर लाक ओफ एकॉल उपरचुन्टी की बात कहते हैं तो वो चीज़ शायद वो जो फासला इतना लंबा था वो नहीं होता और आज की तारीक में तो हमारे मानिय प्रधान मंत्री जी ने तो उसका एक स्ट्रोक में जो है जो आपका हाइस लेवल आफ लीडर्शिप के लिए जिस तरह का रेजर्वेशन जो अधिनियम के साथ में जो ये हाइस पॉलिटिकल लीडर्शिप पे ले करके आएं है वह तो एक बहुत बड़ा प्रमान है इस बात को कि एक लेवल प्लेंग फील्ड क्रियेट करने के लिए जो गभर्मेंट का हाइस कमिट्मेंट है तो वह तो लाया जा रहा है लेकिन यही कमिट्मेंट जो है डाउन दे लाइन जो हमारे फील आफिसेज भी है हमारे बाकी जो अक्रॉस डिफरेंट लाइन्स यह कमिट्मेंट बहुत जरूरी है ताकि महिलाओं के लिए एक लेवल प्लेंग फील्ड बनी रहे हमेशा और जेंडर सेंसिटिविटी बनी रहे हमेशा उसे चोटी-चोटी चीजे बड़ी मैटर करती है तो वो जो है सेंसिटिविटी जो है बहुत मैटर करती है जिससे की महिलाओं ज्यादा से ज्यादा कामकाजी महिलाओं आगे बढ़ पाएं उनको प्रुटसाहन मिलता रहे उनका वर्क-लाइफ बैलन्स बना रहे तो आज की तारीक में बहुत बड़ी चुनाती है और क्या आपको लगता है कि mental toughness की जो बात आती है तो ऐसा कहा जाता है कि जो मेल होते हैं परवरिश की भी इसमें बात आती है कि हम कैसे महाल में पले बढ़े हैं जो मेल होते हैं या पुरुष होते हैं जो में होते हैं वो जादा mentally tough होते हैं ऐसा क्या परसीव किया जाता है ऐसा माना जाता है और महिलाएं इसाद इसमें mentally tough नहीं होती अगर और इसका क्या socialization से सामाजी करेंट से इसका तालुक है और है तो फिर किस तरह की परवरश होनी चाहिए कि जो लड़की आप आ गया है वो भी mentally tough हो मुझे तो लगता है कि महिलाएं ज़्यादा emotionally balanced होती है क्यों क्योंकि शायद कहीं न कहीं जो अच्छा नहीं लग रहा हो अगर मान लीजे कि किसी के दुखदर्द को देख करके आँख में आसू है वह भी एक balance है यदि वो अपने बच्चों के साथ enjoy कर रही है क्योंकि काम के बाद भी बच्चों के साथ वो enjoy कर रही है वह भी एक balance है तो ऐसा नहीं है कि महिलाओं का mental toughness is not being less emotional I think you know the emotional balance calls for being emotional कि आप संभाव तो रहना ही चाहिए ऐसा नहीं है कि संभाव नहीं है ठीक है कि आप hyper भी नहीं हो सकते संभाव के साथ मांसिक मजबूती का मांसिक मजबूती ऐसा नहीं है कि आप बिलकुल ही detached हो जाए बिलकुल ही dispassionate हो जाए लोगों का दुख दर्थ देख करके एक जैसे मा किसी बच्चे के कष्ट को देख करके दुखी होती है, द्रवित होती है तुरंट कुछ करना चाहती है तो ये एक feminine quality है और ये feminine quality of leadership जो है, ये men में भी होता है लेकिन सभी men में नहीं होता है तो मुझे लगता है परस्नली कि आज की तारीख में जर्वत है तो हाव मोर अफमिन quality of leadership वाई? बिकूस बीजेग में भालंस, दीजीशनल करनेक्ट ये में एक अपॉस्नल अटाच्मिट बिजेग तो अप्रशनली लगता है कि यह कहीं न कहीं help करता है मेरा हो सकता है मेरा personal belief हो लेकिन apathy मैं देखती हूँ तो वो मुझे लगता है कि नहीं especially कि किसी अगर दुख दर्द कहीं है उसको लेकर कि आप apathetic हो आप फरकी नहीं परता है संवेदना, संवेदनशील होना तो फिर जो है वो दूरी जो है मातब उसके बाद आप समधान नहीं ला सकते हो तो लीजर्शिप पोजिशन में तो आपको समधान के लिए वो पैशन पे तो रखना ही पड़ता है बहुत बहुत शुक्रिया रचमीर से बातशीत करने के लिए हमसे कशमीर से लेकर अंड़बान तक और बुदेल खंड से लेकर आपने कई चर्चाएं की और हर पहलों पर आपने बात की बिहार तक बात की बुदेल खंड से लेकर और आपकी चन्म से लेकर हमने आपके प्रोफेशनल करियर अब तक की बात की आपकी professional life की बात की और आपकी लिजी दिन्दगी की बात की सभी पहलियों पर बातचीत करने के लिए हमसे बहुत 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 शुक्रिया है आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपने मुझे लगता है काफी research करके जो मेरे कई पहलियों को आपने खुद भी जागरित किया है तो मुश्किल तो होता है माँ उनकी बारे में reflect करके बोलना लेकिन अच्छा भी लगता है कि आपने मौका दिया कि मैं शायद उस journey को आपके साथ में जो है री लिव कर सकी शेयर कर सकी तरे कि लाज इव काफे खिया?